नमस्केर दोस्तों, फूर टिवाइट में आप सबी का स्वागत हैं, आसा करतें आप सब अच्छे होंगे फ्रेंट्स, आज मैं आप लोग के साथ कुछ किचन गैजट्स के वीबू सियर करूंगी मैंने कुछ प्रोडक्स मुगाया है एमाजोन से, तो उसी का आणबॉक्सिंग में आप लोग के साथ करना चाहती हूँ तो चलिए हम देख लेते हैं कि डेली के काम को ये प्रोडक्स हमारा असान करते या मुश्किल बनाते हैं तो फ्रेंट्स जो पहला प्रोडक्स है हमारा ये है नाइप सार्प करने के लिए तो इसे मैं आनबॉक्सिंग करती हूँ तो इसे यूज़ करकी भी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये हमारे लिए कितना फायर दिम्द है तो मैं इसे काट कूंगी तो यह है हमारा चाकू को धार करने वाला और मैं आपको धार करके भी दिखाती हूँ यहाँ पर मैंने लिया है दो नाइब। यही है जो मैंने एक साल पहले मंगवाया है और इसे मैं फ्हरें यूज़ करकर दिखाते हूं इसे पर्श करना पड़ रहा है दूसरा के दहाते हूं किसी हमें थोड़ा सबसेव है इक दम तर जाता है टमाटर कीशिता हों तो प्रेंट्स आप देख सकते हैं यह पूरा प्लास्टिक का बना हुआ है और नीचे से आप अच्छे से पकड़ सके उसके लिए यह बहुत ही अच्छा मंदब पकड़ने में बहुत ही अच्छा ग्रीप आ रहा है जो हमारे कीचन के स्लैप है उसके उपर भी यह अच्छे से ग्रीप बनके यह एकदम से बैट जाते हैं तो मैं आपको चाकु धार करके दिखाती हूँ तो यहाँ पर दो खाने दे रखते हैं पहला वाला है जो कम धार करना है और जो दूसरा है यह बहुत तेज वाला धार हो ऐसे करना है तो पांच बार करेंगे हम और आपने देखा था इसमें बिल्कुल भी धार नहीं है तो मैं यह जो जादा वाला है इसमें मैं पांच बार और कर दोगी ऐसे बस चाकु को अंदर डालके ऐसे आपको खीचना है हो गया रख देंगे हम इसे अब हम यह दूसरा जो नाई पर इशेपी कर लेंगे सेम उसी प्रोसेस से हम पांच बार ऐसे कर लेंगे बहुत ही असानी से हो रहा है आपको पकड़ने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी और यह यहां से भी हम पाज बात कर देंगे अब हम फिर से टमाटर काटके आपको दिखाते हैं कि सच पे यह धार हुआ है या नहीं इसे हम साइड में रख देंगे यह मैंने टमाटर दे लिया है पहले इससे काटके देखे वाओ यह तो बिल्कुल लगाते ही एकदम टच करते हैं इसमें बिल्कुल भी धार नहीं था और इसमें तो धार था फिर भी हम चेक वाओ यह भी सेम बैसा ही है एकदम पकड़के और तो फ्रेंड्स यह चाकु धार करने वाला मुझे तो बहुत ही ज्यादा पसंद आया अगर आपको यह प्रोडक्स अच्छा लगे तो आप अब चलते हैं नेक्स पोड़क्स जो हमने मंगवाया है उसका रिदू के लिए फ्रेंड्स मैंने जो दूसरा प्रोडक्स मंगवाया है यह है टमाटर करने के लिए जब सेंड्विच बनाते हैं या सलाद बनाते हैं तो हमें पता है कि टमाटर हमारा बिल्कुल एक साइज में नहीं काटते हैं तो सेंड्विच और सलाद बगारा बनाने के लिए टमाटर की हो टमाटर को एक ही साइज में काटने के लिए हम यह यूज करेंगे तो देखते हैं इ एक टमाटर ले लेंगे हम, इसे हम ऐसे बीज में रखके प्रेस कर देंगे, बिल्कुल प्रेस कर देंगे, ऐसे, ऐसे हमें पकड़ना है, और हमें इस तरीके से कट लगानी है, ऐसे हमें एक खाने में इसे चाकु को अंदर डालना है, और इसे नीचे तर ले आना है, तो इस तरीके से हम निकाल लेंगे, और आप देख सकते हैं, कि एक-एक स्लाइस इसका कितना परफेक्ट कटा है, और सबसे लास्ट वाला जो पीस है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए, और हमेसा घर में जब हम सलाद बनाते हैं, बहुत ही सिकायत होती है कि टमाटर मोटा कटे हैं, एक साइज का नहीं कटे हैं, तो यह जो प्रोड़क्स हमने मंगवाया है, इससे तो मैं बहुत ही ज़्यादा कुसू, तो आप खुद ही देख सकते हैं, कि यह आपके लिए कित मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, तो चलती है, नेक्स्ट जो हमने मंगवाया है, उसका रिव्यू के लिए, अगला जो प्रोड़क्स है हमारा, वो है बाटर मिलन कटर, तो इसे भी हम चेक कर लेंगे, कि यह हमारे लिए कितना काम का है, कुछ इस तरीके का यह बना हुआ है, यह मैंने पहले कभी भी यूज नहीं किया है, तो आज मैं पहली बार आप लोगों के साथ, इसे यूज करूँगी, और देखते हैं, कि यह काम करता है, सच में या नहीं, तो उसके लिए हम ले लेंगे, वाटर मेलन, पहले हम साइड से ऐसे काट लेंगे, अगर आपको दिक्कत है कि बड़ा है, तो हम इसे बीज में से एक कट और लगा लेंगे, एक टुपरा ले लेती है, दूसरे को हम साइड में रख देंगे, अब हम इसे बीज में से एक कट और लगा लेंगे, साइड में लग देंगे, यह हम ले लेंगे कटर, बस हमें कुछ नहीं करना है, ऐसे प्रेस करना है, अंदर के और, ऐसे प्रेस करेंगे, और देखें, और हम एक प्लेर ले ले लेंगे, इसमें हम ऐसे डाल देगे, फिर से हम ऐसे पकर के इसे कर लेंगे अब एक बारी में कर सकते हैं ऐसे साइड से भी हम ऐसे कर लेंगे एक बारी में आप दो बार भी कर सकते हैं ऐसा नहीं है मैं आपको इसका पीस दिखाती हूँ बिल्कुल छोटे छोटे पीस जैसे हम तर्बुज खाना पसंद करते हैं तो फ्रेंट्स हमें तर्बुज को पकड़ना है और ऐसे काटना है इसी तरीके से हम काट लेंगे अब हम इसे रख देंगे साइट में और यह देखिए बॉटर मेलन जो हमने काटा है यह काटे तो बहुत अच्छे से हैं लेकिन कोई भी एक साइज का नहीं है कुछ इस तरीके का यह बना हुआ है देखिए कुछ ऐसे कटे कुछ ऐसे कटे हैं तो यह पूर्डक्स मेरे इसाब से तो बिलकुल ऐसे ही मलब ठीक है लेकिन इतना भी फायदमन नहीं है तो आप देखिए अगर आपको यह पूर्डक्स अच्छा लगे काम का लगे तो आप इसे अमाजू से मंगबा सकते हैं तो फ्रेंस चलते हैं नेक्स प्रोडेक्ट्स की और और प्रेंस नेक्स जो प्रोडेक्ट है हमारा यह है इस तरीके का कुछ बना हुआ तो इसे हम निकाल लेते हैं पहले काट लेंगे यह इस तरीके का चन्नी है और जब हम कुछ भी फ्राइज या पकोड़े वगारा तलती है तो चन्नी भी हमें जरुआत पड़ते हैं और उसे उठाने के लिए या पलटने के लिए हमें इस तरीके का चिम्टा भी तो यह एक ही साथ दिया हुआ है चन्नी और यह कि चिम्टा तो इसे वह यूज करके आपको दिखाती हूं कि यह हमारे लिए कितना फाइदेमाद है तो चलते कि चिन की ओड़ तो फ्रेंड्स हमने यहां पे कुछ पटेटो वाइट्स को फ्राइज करने के लिए रख दिया है तो मैं इसे यूज करके दिखाती हूं आप इस तरीके से चला भी सकते हैं जैसे हम स्पैचूला से चलाते हैं नॉर्माली फिर हमें इसे चाननी के लिए अलग च्छननी की जूरत पड़ते हैं या कोई आप चिकन फ्राइब बना रहे हैं कुछ बी बना रहे हैं आप उसे ऐसे अलग से चिम्टी पकरके उठाना जाएगा आप इसे इस तरीके से चला भी सकते हैं और जब फ्राई हो जाएगा मैं आपको उठा के भी दिखा दूँगे प्राई हो गया है अब हम इसे निकाल लेंगे क्योंकि छोटा है तो इसे हमें चिम्टी से पकड़ने की कोई जो रग नहीं है अगर इसके जगा आपके कोई बॉनलेस चिकन प्राई होता तो आप उसे इस तरीके से चान के पकड़ भी सकते हैं तो हम एक साथ आप देख सकते ह चार से ज़्यादा भी आएगा तो इस तरीके से हम उठाएंगे और प्लेट में रखते जाएंगे दिखिए इस तरीके से तो फ्रेंट्स यह चन्नी हमारा इस तरीके से काम करता है तो फिर आज का वीडियो कैसा लगा नीचे कॉमेंट बाक्स में बताना आप बिल्कुल भी मत बुलेगा अगर आज की पोड़ास आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में भी मेरे वीडियो को सेयर किजिएगा तो नेक्स वीडियो आने तक दिल से बहुत बहुत सु अब लोगों ने वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक के लिए धने वाद़ें